हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं सोया बीन और आलू की सबजी की रेश्पी अगर आप एक बार इस तरीके से बना लेंगे ना तो सब आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे और एक बार बनाने के बाद ये आपका भी फैबरेट हो जाना है तो चलिए बराना शुरू करते हैं तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम सोया बड़ी ले लिया है तो यह ज्यादा न छोटा है न ज्यादा बड़ा मेडियम साइज का मैंने यहाँ सोया बड़ी लिया है उसे अब हम पानी से धोलेंगे अच्छी तरह से ताकि इसमें जो भी डश्ट हो वो निकल जाए तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से धोलिया है अब हम एक पतीला गरम करेंगे और उसमें अपने सोया बड़ी को डाल देंगे अब इसमें हम एक चमच नमक डालेंगे नमक से सोया बड़ी के अंदर नमक का टेश चला जाएगा और यहाँ दो चार बुद हम तेल डालेंगे तेल डालने से हमारा सोया बड़ी जो है वो एक दम से ड्राइ नहीं होगा और सॉफ्ट बना रहेगा तो इसे हमें अच्छी तरह से बॉयल करना है बहुत लोग ऐसे ही धोके बना देते हैं लेकिन बॉयल करने से यह त्वासा सॉफ्ट बनता है तो आप एक बार इस तरह से बॉयल करके जरूर बनाईएगा अब देखिए इसे ठंडा थोड़ा होने देंगे और इसका सारा पानी हमें निचोर्स के निकाल लेना है हाथों से इसमें पानी एक दम नहीं रहना चाहिए तो देखिए मैंने सारा पानी इसका निकाल लिया है अब यहां हम 5 मेडियम साइज के आलू ले लेंगे बॉयल किया हुआ इसे हमें बड़े बड़े टुक्रों में काट लिया है अब एक कराई गरम करेंगे उसमें तीन चमश हम तेल डालेंगे और जो आलू हमने काट के रखा था उसे हमें फ्राइ कर लेना है आलू फ्राइ करने से थोड़ा सा सब्जी में सोंधा सा टेस्ट आता तो आलू को आप बढ़ियां से फ्राइ कीजिएगा गोर्डन ब्राउन होने तक तो देखिए आलू हमारा अच्छे तरीके से फ्राइ हो चुका है अब इसमें हम अपना सोया बरी डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे वापस से हम उसी कराही में तीन चंमज टेल डालेंगे एक चमस जीरा भड़के डालना है हमें जीरा थ्वासा चटक जाए तो खड़ा गरम मसाला डाल देंगे गरम मसाला से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सबजी में और यहां मैंने 5-6 लसुन डाला है लसुन को थोरा सा हमें गोल्डन ब्राउन होने देना है और दो लाल मिश डालेंगे तो लसुन को बढ़िया से भूनना है ताकि सबजी में बढ़िया सा टेस्ट आ जाया यहां मैंने 4 प्याज ले लिया है प्याज को लंबे लंबे टुक्रों में पतले पतला काट लिया है तो प्याज को भी हमें थ्वासा गोल्डन ब्राउन होने देना है बढ़िया से प्याज को भी फ्राई करना है तो देखिए प्याल भी हमारा बढ़ियासा गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब यहां हम दो टमाटर ले लेंगे उसे भी डाल देंगे और यहां हम स्वाग के नुसार नमक डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए ऐसे एक मिरड़ तक हम पकने देंगे तो चलिए चेक कर लगते हैं एक मिनट बार देखिए अब इसमें सारे मसाले हम एट कर देंगे एक चमच हल्दी पाउडर देर चमच लाल मिर्च पाउडर एक कम तीखी वारी लाल मिर्च पाउडर है और यहां एक चमच भड़के हम धनिया पाउडर डालेंगे और यहां एक चमच के करीब हम मीट मसाला डालेंगे, अगर आपके पास मीट मसाला हो तो जरूर डालें, इसे सबजी में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है, इसे अब हम फ्राइ कर लेंगे, जब तक हमारा मसाले का कलर न चेंज हो जाया, तो देखिए, एक मिनट बाद हमारे मसालों क कलर चेंज हो चुका है, अच्छी तरह से फ्राइ हो चुका है, अब इसमें हम अपना आलूआ सोया बड़ी को डाल देंगे, और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है, और एक मिनट तक फ्राइ करना है, तो इस तरीके से आप एक बाद जरूर सबजी बनाईएगा, ये बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है, ये रोटी चावल सभी के साथ बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है, तो इसमें हम पानी डाल देंगे, तो पानी में थुड़ा सा ज्यादा डाल रही हूं, आप अपने अनुसार कम्या ज्यादा कर सकते हैं, क्योंकि पानी बाद म तो यहां पर हमें एक चमच भड़ के गरब मसाल टाइट कर देंगे अची तरह से मीक्स कर देंगे एक मिनट तक पकाना है तो चलिएग मिनट बाजेक करते हैं तो देखिए इसमें question शोया बड़ी और आलु में चला गिया है अब इसमें एक चमच हम देसी गी डालेंगे और गैस को बंद कर देंगे जैसी गी डालने से हमारे सब्जी में और भी चार चांद लग जाएंगे और एक खाने में बहुत ही ज़्यादा टेश्टी हो जाएंगे तो देखिए मैं आपको दिखाते हैं तो देखिए कितने स्वादिष्ट स्वयाबडी और आलू की सब्जी बन के तयार हो गए हैं यह आपको देख के ही पता चल रहा होगा और इसकी खुदबू सारे घर में फैल चुकी है तो अब इसे हम गर्मा गर्म स्टर्फ कर लेंगे इसे आप बहुत ही ज्यादा टेश्टी लगती है तो अमीद है कि यह रेश्पी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना बूलें तो मिलती हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए बार बार बार